Namaskar Dosto, मैं नीरज और आपकी apniekaksha में स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग यूनिवर्सिटी के बहुत इंपॉर्टेंट सर्कुलर के बारे में डिस्कस करेंगे जो कि आपके एडमिट कार्ड से संबंधित है, जिसके जो एग्जाम्स हैं वो आपके 18 तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं। तो देखिए वो सर्कुलर में क्या कहा है। शैक्षिक सत्र 2022 थे इसके विषम सेमेस्टर के स्नातक एवं परास्नातक पाठ्यक्रमों के रेगुलर तथा कैरी ओवर हेतु फेज टू के परीक्षाओं में प्रतिभाग करने वाले छात्र छात्राओं के प्रवेश पत्र जारी किए जाने के संबंध में। तो ये कौन है, आ, कौन से बच्चे हैं? ये वही बच्चे हैं जिनका एग्जाम अभी 18 मार्च से आपका स्टार्ट होने जा रहा है, उसी को ये फेज़ टू का है। फेज़ वन में थर्ड ईयर और फाइनल ईयर था आपका, वो ऑलरेडी एग्जाम हो चुका है। तो देखिए इसमें क्या कह रहे हैं। महोदय, उपरोक्त विषय के संबंध में अवगत हों कि विश्वविद्यालय के शैक्षिक सत्र 2022-23 के विषम सेमेस्टर के प्रथम वर्ष के समस्त पाठ्यक्रमों, विद्याओं तथा बीटेक बी फार्मा पाठ्यक्रमों के द्वितीय वर्ष के तृतीय सेमेस्टर में अध्ययनरत छात्र छात्राओं के रेगुलर तथा कैरी ओवर विषयों के द्वितीय चरण की परीक्षाएं विश्वविद्यालय के सक्षम स्तर से प्राप्त अनुमोदन प्रांत दिनांक 18 मार्च 2023 से 6 अप्रैल 2023 तक ऑफलाइन मोड में विश्वविद्यालय से संबद्ध विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर आयोजित कराया जाना निर्धारित है। उपरोक्त के संदर्भ में सूचित करना है कि उपरोक्त परीक्षाओं में प्रतिभाग करने वाले छात्र छात्राओं का प्रवेश पत्र, वेरिफिकेशन कार्ड एवं परीक्षार्थियों की सूची इत्यादि संस्था के ईआरपी लॉगिन में उपलब्ध करा दिया गया है। संस्था के ईआरपी लॉगिन में उपलब्ध कराए गए नवप्रवेशित छात्र छात्राओं का प्रवेश पत्र अपने स्तर से नियमानुसार सत्यापन करते हुए पात्र और अर्ह छात्र छात्राओं को प्रवेश पत्र उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें तथा द्वितीय वर्ष के तृतीय सेमेस्टर के रेगुलर एवं कैरी ओवर छात्र छात्राओं के प्रवेश पत्र स्वतः ही सीधे छात्र के ईआरपी लॉगिन में उपलब्ध करा दिया गया है। तो देखिए ये क्या है, मेनली ये आपका अभी जो पेपर स्टार्ट होने वाला है कल से, यानी कि 18 मार्च से, उसी से रिलेटेड जो भी आपको एडमिट कार्ड चाहिए वो आपको जारी करने के लिए ये सर्कुलर जो है दिया गया है। अब उसमें क्या है आपके लिए इंपॉर्टेंट, देखिए दो तरीके के स्टूडेंट हैं। एक स्टूडेंट ऐसा है जिसका ऑलरेडी यूज़र आईडी और पासवर्ड AKTU की वेबसाइट पे बना हुआ है, जैसे कि सेकेंड ईयर का स्टूडेंट है या रीएडमिटेड स्टूडेंट है, चाहे वो फर्स्ट ईयर में हो चाहे वो सेकेंड ईयर में हो, तो वो अपना डायरेक्ट एडमिट कार्ड जो है, जिन्होंने अपना पेमेंट किया होगा फीस का, उनका डायरेक्ट एडमिट कार्ड जो है उनके लॉगिन पर उपलब्ध हो गया होगा, तो वो वहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। लेकिन जितने भी न्यूली एडमिटेड स्टूडेंट हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हों, चाहे वो सेकेंड ईयर के हों, चाहे MBA फर्स्ट ईयर के हों, या कोई भी कोर्स हो जिसमें नया एडमिशन हुआ है इस बार, उनका जो है उनके संस्थान द्वारा ही एडमिट कार्ड दिया जाएगा। इसलिए उस ऐसे बच्चे जो न्यूली एडमिटेड हैं वो अपने संस्थान में संपर्क करें, और जो पुराने बच्चे हैं जिनका ऑलरेडी आईडी पासवर्ड है वो अपना जो है आईडी पासवर्ड डालें AKTU की वेबसाइट पे और आपको वहां से अपना एडमिट कार्ड मिल जाएगा। तो यही मेन सूचना थी, तो आप अपना एडमिट कार्ड जरूर डाउनलोड कर लें। और बाकी बच्चे जो नए हैं जिन्होंने इसी बार एडमिशन लिया है वो अपना संस्थान में संपर्क करें और पता करें कि उनका एडमिट कार्ड कब तक जो है उनको मिलने वाला है। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ Share करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।